हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। आपकी इसी पढ़ाई को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक नया चैप्टर, एक नया पाठ, जिसका शीर्षक है छोटी सी बगिया। तो बच्चों, इस पाठ में आपको विभिन्न प्रकार के फूलों के बारे में बताया गया है और यह भी बताया गया है कि हमें फूलों को तोड़ना नहीं चाहिए। तो बच्चों, आइए इस पाठ को शुरू करते हैं। आप सभी ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। हमारे घर के आगे एक छोटी सी बगिया है। उसमें कई फूलों के पौधे हैं। गुलाब, गेंदा, मोगरा आदि के पौधे हैं। उनमें सुंदर सुंदर फूल आते हैं। एक और गुड़हल के तीन चार पौधे हैं। उनमें रंग बिरंगे फूल लगते हैं। दीवार के साथ कनेर के छोटे पेड़ हैं और हर सिंगार का एक छोटा पेड़ है। हम अक्सर कुर्सी लगाकर लॉन में बैठते हैं। गौरैया फुदकती हुई आती हैं। हम थोड़ा भी हिलें तो फुर्र से उड़ जाती हैं। फूलों पर तितलियां मंडराती हैं। भौरे गुंजन करते हैं तो देखकर बहुत अच्छा लगता है। घर के पीछे सब्जियों का बगीचा है। वहाँ क्यारियों में बैंगन, भिंडी, गोभी, टमाटर आदि के पौधे लगे हैं। पिताजी को बागवानी का शौक है। वे हर मौसम में बीज डालते हैं, पौधों को पानी देते हैं और हर हफ्ते खाद डालते हैं। मुझे पौधों को देखना बहुत अच्छा लगता है। बीज से अंकुर फूटते हैं, पौधे बड़े होते हैं और सब्जियों से लद जाते हैं। ये भी बच्चों की तरह धीरे-धीरे बढ़कर बड़े होते हैं। हमारे गांव के पास फलों के कई बाग हैं। एक ओर आम के बाग हैं, दूसरी ओर अमरूद के बाग हैं। आम के बाग में गर्मी के दिनों में भी ठंडक सी महसूस होती है। वहाँ कुछ लोग खाट बिछाकर दिन में सोते रहते हैं। दिन में पेड़ों पर तोते दिखाई देते हैं। शाम के समय बागों में चिड़िया की चहचहाट शुरू हो जाती है। कई चिड़िया ची ची करके एक डाल से दूसरी डाल पर उड़कर जाती हैं। हम कई जगह पेड़ों पर चिड़ियों के घोंसले भी देखते हैं। हमारे गांव के पास स्थित शहर में दो सुंदर बाग हैं। वहाँ कई तरह के फूलों के पौधे हैं, कई तरह के पत्तेदार पौधे हैं। एक बाग में एक सुंदर तड़ाग है। तो बच्चों, तड़ाग यानी कि सुंदर सा तालाब है, जिसमें कमल के फूल खिले हैं। उस तड़ाग में बतखें तैरती नज़र आती हैं। पानी के अंदर बहुत सी मछलियाँ तैरती नज़र आती हैं। बाग में हर जगह लिखा रहता है, फूल तोड़ना मना है। पिताजी कहते हैं कि पौधे पर फूल कई दिन तक बने रहेंगे, लेकिन उन्हें तोड़ लें तो तुरंत मर जाते हैं। इसीलिए फूलों का आनंद लेना हो तो उन्हें अपने घर में ही रहने देना चाहिए। तो बच्चों, कैसा लगा आपको ये पाठ? आशा करती हूँ कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा और बहुत अच्छे से समझ में भी आया होगा और आपने इसे सीख ली होगी कि हमें अपने घरों के फूलों को तोड़ना नहीं चाहिए। तो बच्चों, ऐसे ही पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और हाँ, इसका अभ्यास भी ज़रूर कीजिए।